नौ की शिया यतीम खाने में उस समय हड़कम मच गया जब एक महिला संगठन की कारिकरता फरहत नकवी ने यतीम खाने पहुँचकर वसीम रिजवी की पत्नी से मिलने की कोशिश की दरिसल फरहत नकवी को पिछले कई दिनों से फोन पर शिकायत मिल रही थी किशिया वकफोर्ट के चेयरमेन वसीम रिजवी ने अपनी दूसरी पत्नी को जबरन बंधग बना कर रखा है इसके बाद फरहत नकवी ने यतीम खाने पहुँचकर उस महिला से मिलने की कोशिश की वही मौके पर मौझूद लोगों ने फरहत नकवी से वसीम रिजवी की बात करवाई जिस पर वसीम रिजवी ने उन्हें जेल भिजवाने की भी धंकी दी वकवोड चेयर्मेन वसीम रिजवी जी अपनी वाइफ को सेकेंड वाइफ ब्यूटी नामकी जो महिला हैं उनको बंदी बना के रखे हैं और मार पीट करके अपनी वाइफ के साथ उत्पीड़न करते हैं में फरहत नखी ग闪 नेती हों अलएा वत्पिरईन के खिलाप मेरा हुब फाउंडेशन के माद्यम से एंजियो से इक लड़ाई लड़ी है करएं आधी करव से यह टाइम से यह अड़ोसी प्रणियों से सोचना आ रहे थी कि वसीम डिजवी जी इस तरह का उत्पीडन अपनी वाइफ के साथ कर रहे हैं बंद कमरे में बंदी बना के उनको रख़ा है किसी से मिलने जुर्णे नहीं देते हैं हम यह नहीं कहते हैं हम अभी आरोपित किसी को सिद्ध नहीं करते हैं बट हम महला का महला से मिलना कोई जूर्म नहीं है हम उस महला से सामाजिक कारे करता मिलके सिर्फ हमें उससे पूछना था जिससे हमें पता चल सके कि आखिर सच्चाई क्या है इसलिए हम उनके घर पे गए उनके घर पे उन्होंने मेरे पीछे काफी लोग लगा दिये और ये यतीम खाने में बन्दी बना के उसको महला को रख गया है तो वहां पीछे साइड में छोटा सा गेट था जो मुझे सूच रह मिली थी उसी कियाधार पर सोटे से गेट में पहले में गई मैंने काफी दे न पर करने के बाद उनके फोन से उन्होंने वसीम रिजवी जी ने मुझसे बात की तो मैंने कहां पर हमें सिर्फ आपकी वाइब से मिलना है ऐसा सामाजिक कार्यकरता हम चाहते हैं कि हम हमको सच्चाई सामने आए जो हमको सूचना मिल रही है ऐसा है या नहीं है तो उन्होंन आप मुझे जेल भीजवा दीजे लेकिन एक महिला से मिलना उससे पूछना मैं अभी ये तो नहीं कह रही कि आप आरोपी हो मैं सिर्फ आपकी वाइफ से मुझे सुनना चाहती हूँ कि सच क्या है कि ताकि मेरे पास यह जो लगातार फोन आ रहे हैं वो फोन ना आए फिलाल फरहत नकवी ने सहाधिजगन थान में अपनी तहरीत दी है और अब वो महिला आयोग और उच्छ अधिकारियों से मामले को लेकर बातचीत करेंगी ताकि उस महिला को इंसाफ मिल पाए न्यूस के लिए लखनों से सिराज की रिपोर्ट झाल